नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel success key92 में। दोस्तों आज से आज से आपको रीजनिंग का चैप्टर वाइज सॉल्यूशन हम उपलब्ध करा रहे हैं। मैथमेटिक्स के साथ साथ आपको रीजनिंग का चैप्टर वाइज सॉल्यूशन करा रहे हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा लाइक कीजिए, comment कीजिएगा, दोस्तों के साथ Share करना नहीं भूलिएगा। दोस्तों आज जो है हम शुरू कर रहे हैं सबसे पहले डायरेक्शन एंड जो है सो डिस्टेंस, दिशा और दूरी चैप्टर को हम शुरू कर रहे हैं। दोस्तों आप जानते हैं दिशा की अगर बात करते हैं, एकदम देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट से लेकर के आपको हम जबरदस्त प्रॉब्लम जो भी आता है एग्जाम में सबको हम आपको सॉल्यूशन उपलब्ध कराएंगे। दोस्तों सबसे बड़ी बात आप जान लीजिए कि अभी SSC GD का प्लस में आपको SSC CGL, SSC जो है सो CHSL, उसके साथ साथ Railway के एग्जाम काफ़ी एकदम ताबड़तोड़ तरीके से चल रहा है। देखिए दोस्तों आप वीडियो को पूरा का पूरा कंप्लीट देखा कीजिए और वीडियो अच्छा लगेगा तो दोस्तों के साथ Share करना नहीं भूलिएगा। और दोस्तों एक चीज़ और कि comment में आप जरूर बताइए कि कौन सा चैप्टर आगे आपको बन जो है सो उपलब्ध कराना हमें है, ठीक है। तो आप जरूर comment में बताया कीजिए कि कौन सा चैप्टर का सॉल्यूशन आपको चाहिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हमने आपको कहा कि देखिए दो ये जो है दिशा कुल मिलाकर के सोलह होते हैं, ठीक है। अब इस सोलह दिशा में आपको हम देखिए कि अलग अलग करके बताते हैं कि कौन जो है सो मेन डायरेक्शन क्या होता है, सब डायरेक्शन क्या होता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे देखिए कि दिशा जब दिशा में आपको ये मेन डायरेक्शन हो जाता है, मेन डायरेक्शन चार होता है। इधर देखिए इधर ईस्ट हो जाता है आपको ईस्ट, और इधर जो है सो आपको ये यहाँ से ये आपका आ गया वेस्ट हो गया, ऊपर नॉर्थ हो जाता है और नीचे साउथ हो जाता है, ठीक है। यानी ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कुल मिलाकर के चार गो जो है ये क्या है आपका जो मेन डायरेक्शन है। यानी अब देखिए इसके बाद जो इसी में आपको ये जब ईस्ट हो गया, ये आपको वेस्ट हो गया, ये आपको नॉर्थ हो गया, ये आपको साउथ हो गया, तो इसके जो बीच में बनता है यानी पैंतालीस, ये पूरा देखिए एक में एक दिशा में जैसे नॉर्थ से यानी उत्तर से पूर्व की अगर हम बात करेंगे तो नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। उसी तरह जो पूरब से दक्षिण की बात करेंगे तो ये नब्बे डिग्री बनेगा। फिर अगर पश्चिम से आपको हम दक्षिण की बात करेंगे तो नब्बे डिग्री बनेगा और यहाँ भी नब्बे डिग्री बनेगा। कुल मिलाकर तीन सौ साठ डिग्री का चक्कर काटना होता है। अब यहाँ देखिए कि इसकी हम बात करते हैं नॉर्थ और ये बीच में इधर है ये क्या है आपको ईस्ट है, इधर क्या है नॉर्थ है, यानी उत्तर और पूरब है। इसके बीच में अगर बात करेंगे तो यह क्या कहलाएगा उत्तर और पूरब। उसी तरह देखिए ये क्या है सब डायरेक्शन है, उप दिशा जिसको हम कहते हैं। यहाँ उत्तर है, ये ये क्या है सॉरी पूर्व है, और ये क्या है आपका दक्षिण है। पूर्व और दक्षिण के बीच में जो होगा वो क्या होगा दक्षिण पूर्व कहलाएगा, साउथ ईस्ट कहलाएगा। अगर यहाँ बात करेंगे ये देखिए आपको कि ये दक्षिण हो गया, इधर क्या है वेस्ट, यानी साउथ और वेस्ट, साउथ मतलब हो गया यानी दक्षिण, और यहाँ क्या हो गया आपको पश्चिम के बीच में जो आएगा ये क्या कहलाएगा दक्षिण पश्चिम कहलाएगा। दोस्तों ये देखिए अब ये क्या कहलाएगा, ये आपको क्या कहला जाएगा, ये आपको नॉर्थ और वेस्ट के बीच में, इसलिए नॉर्थ वेस्ट कहलाएगा, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, बहुत ही ज़्यादा इसका उपयोग है। देखिए नेक्स्ट क्या है आपका, अब देखिए एंगल को भी थोड़ा सा समझ लीजिए, एंगल को समझना बहुत ही जरूरी है। जैसे दोस्तों आपने देखा कि हमने अभी बताया कि आपको ये एक नॉर्थ से पूर्व की ओर यहाँ इतना दूर में आपको कितना नब्बे डिग्री का कोण बन जाता है। अब यहाँ देखिए ये जीरो डिग्री है, जीरो या तीन सौ साठ।
एक चक्कर लगाने के बाद 360 हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए कि ये आपका 90 डिग्री बनता है, इसके बीच में अगर चला जाएगा तो ये 45 डिग्री घूमेगा, ठीक है। अब यहाँ से क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज दो तरह के होते हैं, उसको भी आगे हम बेहतर ढंग से समझेंगे। तो यहाँ देखिए इसके बीच में फिर यहाँ पे आ गया, ये क्या हो गया आपको साउथ और ईस्ट हो गया, ठीक है, यानी कि क्या हो गया दक्षिण पूर्व हो गया। तो यहाँ से ये आपका नब्बे हो गया, अब प्लस ये आधा आ गया तो आधा तो पैंतालीस होता है, नब्बे और पैंतालीस ये पूरा नब्बे और ये पैंतालीस एक सौ पैंतीस, फिर ये पैंतालीस बढ़ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी आ जाएगा। साउथ कितना हो जाएगा, यानी नॉर्थ से साउथ क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी, और अगर इधर बात करें ईस्ट से वेस्ट भी तो एक सौ अस्सी डिग्री का डिफरेंस हो जाता है इसमें, ठीक है, एक सौ अस्सी डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री चक्कर काटना पड़ेगा। अब यहाँ देख लीजिए उसी तरह से आप देखेंगे तो नब्बे पैंतालीस बढ़ा यहाँ पे दो सौ पच्चीस, फिर पैंतालीस बढ़ेगा दो सौ सत्तर, यानी ये नब्बे, ये नब्बे और ये नब्बे मिलाकर कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं दूसरे कलर में भी देख लीजिए, यहाँ देखिए ये हो जाएगा नब्बे हो जाएगा, ये नब्बे हो जाएगा और ये नब्बे तो दो सौ सत्तर, फिर ये नब्बे हो जाएगा तो कुल मिलाकर तीन सौ साठ डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका एंगल देखिए किन किन चीज़ों से प्रश्न को घुमाता है, कहाँ कहाँ परेशान करता है आपको, सारी चीज़ों को आपको हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद दस क्वेश्चन भी करने वाले हैं, ठीक है। वीडियो अच्छा लग रहा हो लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलिए। देखिए आगे क्या चीज़ें इसमें जाननी है। अब यहाँ पर देखने वाली बात यह है दोस्तों कि जैसे आपने देखा ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। अब यहाँ पर लेफ्ट और राइट, यहाँ देख लीजिए दिया हुआ दाएं एवं बाएं मोड़, दाएं और बाएं मोड़ पर कैसे घूमा जाता है, ये आपका हो गया मेन जो मुख्य बिंदु हो गया, मूल बिंदु। यहाँ से अगर आप इधर की ओर चलेंगे, गौर कीजिए इधर की ओर अगर आप चलेंगे तो यहाँ से अगर कहेगा बायां घूमने के लिए तो बायां तो इधर हो जाएगा, अगर दायां कहेगा तो यहाँ से इधर हो जाएगा, क्योंकि आपका मुँह किधर है, इधर की ओर है। देख लीजिए गौर से, इधर मुँह है, आपका मुँह इधर होगा तो आपका बायां इधर हो जाएगा और दायां इधर हो जाएगा। इन चीज़ों को ठीक से समझ लीजिए। अब देखिए जैसे उत्तर की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, उत्तर में देखिए तो उत्तर की अगर हम बात करेंगे उत्तर में तो आप ऊपर की ओर देख रहे हैं, इधर की ओर देख रहे हैं। जब इधर की ओर देखेंगे तो आपका लेफ्ट किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, राइट किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, यानी बायां इधर हो गया और दायां इधर हो गया, ठीक है। चलिए अगर इधर हम घूमते हैं, इधर की बात करते हैं, देखिए अगर हम बात करते हैं इधर की, देख लीजिए इधर अगर हमको जाना हो, इस तरफ अगर जाएंगे तो अगर इधर जाएंगे तो हमारा लेफ्ट किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, राइट किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, एक चीज़ और देख लेते हैं इसमें। अब यहाँ अगर साउथ की ओर अगर आएंगे तो लेफ्ट राइट हमारा किधर जाएगा, अब इधर आ रहे हैं देखिए, क्योंकि नॉर्थ का उल्टा है, नॉर्थ में बायां इधर था तो साउथ में दायां इधर हो जाएगा, बायां इधर हो जाएगा। नहीं, अगर राइट में क्या है, नॉर्थ में राइट इधर है तो क्या हो जाएगा, साउथ में राइट इधर हो जाएगा, ठीक है। इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा क्योंकि आगे बहुत ही काम आने वाला है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज से जो भी समस्याएं हैं उसको खत्म करते हैं। दोस्तों देखिए क्लॉकवाइज का मतलब होता है राइट हैंड साइड, यानी दक्षिणावर्त। जैसे घड़ी आपने देखा होगा यहाँ पे बारह बजता है, यहाँ पे आप देखते हैं छः, इधर तीन और इधर कितना होता है नौ होता है, होता है ना। तो जब घड़ी हमारा चलता है तो बारह से एक दो तीन इस तरह से होते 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 ऐसे घूमता है, तो इसको हम कहते हैं क्लॉकवाइज। घड़ी जिस तरह से घड़ी की सुई चलती है उसकी दिशा में यदि हम किसी चीज़ को घुमाते हैं तो वो क्लॉकवाइज कहलाता है, और घड़ी के विपरीत दिशा में, घड़ी की सुई जिस दिशा में चलती है उसके विपरीत यदि हम घुमाते हैं किसी चीज़ को तो वो कहलाता है एंटी क्लॉकवाइज, यानी लेफ्ट हैंड साइड कहते हैं या वामवर्त कहते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखिए क्या है।
अभी हमने आपको बताया था कि एक बायां और दायां मोड़ 90 डिग्री होता है। यहाँ देख लीजिए कि कैसे एक बायां और दायां मोड़ 90 डिग्री हो जाएगा। अब इन चीज़ों को देखिए जरा, जैसे मान लीजिए यहाँ से आप उत्तर की ओर जा रहे हैं, अब उत्तर की ओर जा रहे हैं, आपको बायां मुड़ना है तो यहाँ से सीधे इधर मुड़ जाइएगा, क्योंकि आपका बायां तो इधर होता है, तो कितना डिग्री कोण बनेगा, 90 डिग्री बनेगा। अगर आपको कह दे कि बायां नहीं मुड़ना है, दायां मुड़ना है, इधर की ओर मुड़ जाइए, तो यहाँ से इधर की ओर मुड़ेंगे तो यहाँ तो 90 डिग्री फिर बनेगा। तो एक बायां एक दायां मोड़ जो होता है वो 90 डिग्री का होता है, ठीक है। अब देखिए उसी प्रकार क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज भी क्या होता है, 90 डिग्री का होता है। अब क्लॉकवाइज कहिए या एंटी क्लॉकवाइज कहिए, वो भी 90 डिग्री का ही होगा। इन चीज़ों का ध्यान रखना है। 90 डिग्री मतलब सीधा ऐसे गया, ऐसे या ऐसे, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे क्या है। अब देखिए एक चीज़ जान लीजिए, पाइथागोरस थ्योरम जो है सो काफ़ी इसमें उपयोग होता है। अब पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है? पाइथागोरस थ्योरम जो होता है दोस्तों कि समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। अब देखिए समकोण त्रिभुज का मतलब होता है राइट एंगल ट्रायंगल। अब इस तरह का कोई त्रिभुज बनता है, देख लीजिए। अब यहाँ पे नब्बे डिग्री हो गया तो ये समकोण हो गया, नाइन्टी डिग्री हो गया। अब यहाँ से इसमें देखिए समझने वाली क्या चीज़ें हैं कि ये इसको हम बोलते हैं हाइपोटेनस, एच से सूचित करते हैं, इसको बेस बोलते हैं, इसको पी बोलते हैं, परपेंडिकुलर बोलते हैं। तो जब एच हमको ज्ञात करना होता है यानी कर्ण बराबर क्या हो जाता है, अंडर रूट लंब स्क्वायर प्लस आधार square, P square plus H P square plus B square होता है, होता है तो क्यों नहीं होता है, यानी एच इज इक्वल टू होता है perpendicular square plus base square हो जाता है, ठीक है। अगर इसी तरह से अगर आपको ये, ये ज्ञात करना होगा, अगर पी ज्ञात करना होगा तो आप क्या करेंगे, ऐसे क्या कर लेंगे, रूट अंडर यानी H square minus B square कर लेंगे। अगर आपको बी ज्ञात करना होता है, बी ज्ञात करना होता है तो अंडर रूट क्या कर लेते हैं, H square minus P square कर लेते हैं। ये आपको बेसिक चीज़ें हैं, इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना ही पड़ेगा, तभी जाकर के आप आसानी से चैप्टर को सॉल्व कर सकते हैं, इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी प्रश्न होंगे, ठीक है। आप इसको वैसे आप कहिएगा तो ये आप लगभग क्लास नाइन्थ या टेंथ में ही पढ़े होइएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना। बड़ा एक चीज़ अब देखिए, इसको ट्रिक्स से कैसे याद रखेंगे। अगर आपको एच ज्ञात करना हो, हाइपोटेनस ज्ञात करना हो, तो यानी बड़ा वाला जब ज्ञात करना है तो दोनों के वर्गों को जोड़ देना है, जोड़ के बड़ा वाला यानी बड़ा पुराना होता है। अगर छोटा कोई भी ज्ञात करना है तो बड़े वर्ग में से छोटे वर्ग को घटा लेना है। चलिए इतना तो समझ में आ ही रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते देखिए, अब अब देखिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। पहले एक उदाहरण लेते हैं, फिर दस प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। देखिए प्रश्न क्या कहता है दोस्तों, एकदम देख लीजिए, गजब का तरीका हम सब पूरा का पूरा आज बताने वाले हैं। अब बढ़िया से देखिए, एकदम एकदम समझ लीजिए कि जो एकदम आपके किसी भी एग्जाम में जो इस तरह से इसके प्रश्न पूछे जाएंगे तो आप छोड़ के नहीं आइएगा, बना करके ही आइएगा आज के बाद। देखिए कहता एक व्यक्ति पश्चिम की ओर पाँच किलोमीटर चलता है। अब आपको पता है कि आपने देखा है ऐसे, ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, यहाँ भी दिया हुआ देख लीजिए सिंबल के रूप में। अब यहाँ समझने वाली बात यह है <clears throat> कि ये समझने वाली बात यह देखिए कि कहता है एक व्यक्ति है पाँच किलोमीटर जो है चलता है पश्चिम की ओर, ये मूल बिंदु अगर आपका हो जाएगा तो यह पाँच किलोमीटर पश्चिम मतलब किधर जाइएगा, पश्चिम तो इधर होता है, तो ये पाँच किलोमीटर चल गया पश्चिम, देख लीजिए। अच्छा चलिए कहता उसके बाद वो बाएं मुड़ता है। अभी आपको हमने बताया बायां कैसे मुड़ना, अगर इधर की ओर जा रहा है तो बायां मुड़ना होगा तो नीचे आएगा, नीचे आएगा ना, इधर बायां मुड़ेगा, क्योंकि आप इधर की ओर देख रहे हो तो आपका लेफ्ट इधर हो जाएगा, राइट उधर हो जाएगा। ये बारह मीटर चलता है या बारह किलोमीटर जो भी चलता है, ठीक है, बारह किलोमीटर चलता है। अगर यदि प्रारंभिक बिंदु ओ है, प्रारंभिक बिंदु को ओ ले लीजिए आप, ठीक है, क्या कर लीजिए, प्रारंभिक बिंदु को <clears throat> देख लीजिए ओ ले लीजिए, प्रारंभिक बिंदु आपका क्या है, ओ है, ठीक है। अब क्या कहता देखिए कि और अंतिम बिंदु बी है, ये बिंदु क्या है आपका बी है, तो कहता प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु की दूरी ज्ञात कीजिए, ये दूरी ज्ञात करना है। अभी आपने देखा कि ये देखिए एक तरह से नब्बे डिग्री बनता है। अभी आपने पहले, इससे पहले ही आपने देखा है कि एक बायां एक दायां मुड़े या एक क्या हो, क्लॉकवाइज हो या एंटी क्लॉकवाइज हो, नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो ये नब्बे डिग्री हो गया, सिंपल सी बात है। जब नब्बे डिग्री हो गया तो इसके सामने वाला ये क्या हो गया, कर्ण हो गया, एच हो गया। अभी आपने देखा कि एच बराबर फॉर्मूला क्या हो जाता है, तो एच बराबर आपने देखा कि under root P square plus क्या हो जाता है, बी स्क्वायर, होता कि नहीं होता है। अच्छा तो P square plus B square, under root देखिए पी की जगह कितना रखिएगा, ये आपको हो जाएगा परपेंडिकुलर, ये आपको बेस ले लीजिए इसको, तो यानी बारह के स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा पाँच का स्क्वायर। अब कहेगा ये कैसे, इसको हम कैसे परपेंडिकुलर और इसको बेस मान ले, उल्टा हो गया, तो नहीं, ये चीज़ें देखिए कि आपको हमने इससे पहले बताया था कि जब कर्ण ज्ञात करना होगा तो कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, और जो सबसे बड़ी भुजा ज्ञात करना होता है हमको तो दोनों छोटे वाले के वर्गों को योग कर देते हैं। अब इसको जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा, बारह बारह एक सौ चौवालीस, पाँच पच्चीस, एक सौ उनहत्तर आ जाएगा, और इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा, तेरह आ जाएगा। आंसर कितना आ गया आपका, देखिए तेरह आ गया, कितना आ गया थर्टीन, ये आ गया आपका थर्टीन। अब यहाँ से एक चीज़ देख लीजिए, ये तेरह तो आ गया, ये एक चीज़ हो गया कि दूरी आपका तेरह आ गया, दूरी कितना हो गया आपका तेरह, आंसर एक हो गया। कहता लेकिन प्रारंभिक बिंदु की तुलना में अंतिम बिंदु कहाँ है। अब देखिए आपका प्रारंभिक बिंदु क्या था, ये ओ था, और आपका अंतिम बिंदु क्या है, ये बी है। अगर आप यहाँ पर ऐसे अगर डायरेक्शन बनाएंगे इस तरह से, ये मूल बिंदु है, चूंकि मूल बिंदु है ये आपका इस तरह से, तो आप क्या देख पा रहे हैं, ये साउथ होता है, ये आपका क्या होता है, ये वेस्ट होता है। तो साउथ वेस्ट के बीच में इसका क्या कहलाएगा, यानी साउथ वेस्ट कहलाएगा, एस डब्ल्यू, या इसको आपको कह सकते हैं दक्षिण पश्चिम भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, दक्षिण पश्चिम, ठीक है। इसका ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों, क्लियर है, जरूर क्लियर है तो लाइक कर दीजिए, थोड़ा सा शेयर कर दीजिए। बढ़ते हैं हम पहले प्रश्न की ओर। एक से आपको दस प्रश्न कराने वाले हैं। देखिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न क्या कहता है देखिए जरा, कहता अविनाश अपने घर से पाँच किमी गया। देखिए पाँच किमी गया, अब वह अप, तब वह अपनी दाईं ओर घूम करके दो किमी गया, फिर दाईं घूम करके दो किमी गया। यदि वह अपने घर से उत्तर पश्चिम में है तो बताओ क्या कहाँ है अविनाश, यानी कि अब कहता है किस दिशा में चलना प्रारंभ किया था। अब दोस्तों एक चीज़ देख लीजिए जरा गौर से, क्या देखना है तो ये इस तरह का आपका दिशा होता है, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये नॉर्थ हो गया, ये आपका साउथ हो गया। आपको अभी अविनाश कहाँ, इस यहाँ पर अभी अविनाश है, कहाँ पर है अविनाश, यहाँ पर है। क्यों यहाँ पर है तो ये कहता है किस उत्तर, उत्तर पश्चिम में है, तो यहाँ से उत्तर पश्चिम में है अभी ये। तो अब यहाँ से आपको रिलेशन निकालना है कि कहीं ना कहीं या तो इधर चला होगा, नहीं तो इधर चला होगा पहले, तभी तो इधर आएगा ना। तो पहले हम वेस्ट की ओर ले चलते हैं, देखिए इधर पाँच किलोमीटर पहले चला, पाँच किलोमीटर, फिर कहता दो किलोमीटर गया, मान लीजिए ऊपर की ओर दो किलोमीटर गया होगा, ये दो किलोमीटर, और फिर दो किलोमीटर इधर आया, दो किलोमीटर ही आया, देखिए ये पूरा पाँच है, दो आएगा तो कहीं ना कहीं बीच में ही ना रहेगा। तो ये देखिए ये एकदम एग्जैक्ट सही आता है। तो पहले शुरू किया होगा वो पश्चिम की ओर चलना, ठीक है, फिर पश्चिम की ओर चलने के बाद वह दो किलोमीटर इधर आया, दो किलोमीटर ही पाँच अगर आता तब नहीं इसको पार करता, इतना दूर आता, लेकिन ये बीच में रह गया। तो ये मूल बिंदु है, यहाँ इसका घर रहा होगा, यहाँ से कौन सी दिशा में है, तो आपका क्या हो गया, उत्तर और उत्तर और पश्चिम दिशा में हो गया, ठीक है। तो चलिए इस तरह से इस प्रश्नों को हल करना था। तो किस दिशा में हो गया आपका, पश्चिम दिशा में। बढ़ते दूसरे प्रश्न को देखिए, दूसरा प्रश्न क्या कहता है, यदि दक्षिण पूर्व को पूर्व कहा जाए, अब यहाँ से लीजिए इस तरह से पहले डायग्राम खींचना नहीं भूलिएगा, तभी तो आप आसानी से पकड़ पाएंगे। कहता दक्षिण पूर्व को पूरब, अब यहाँ पहले देखिए आप जानते हैं ये उत्तर होता है, ये पूरब होता है, ये पस, ये पूरब होता है, ये पश्चिम हो, सॉरी दक्षिण होता है, और ये क्या होता है पश्चिम होता है, होता कि नहीं होता। अब यहाँ देखिए कहता है कि यदि दक्षिण पूर्व को पूर्व कहा जाए, दक्षिण पूर्व क्या होगा, तो दक्षिण पूर्व जो होगा ये हो जाएगा, इसको बना दिया पूरब, यानी 45 डिग्री पीछे कर दिया सबको, देख लीजिए 45 डिग्री पीछे कर दिया, गौर कीजिए 45 डिग्री मतलब समझ लीजिए पीछे नहीं आगे कहिए, इसको आगे कह सकते हैं, इसको इधर बढ़ा दिया, पूरब यहाँ आ गया 45 डिग्री। अब कहता है कि उत्तर पश्चिम को पश्चिम कहा जाए, अब उत्तर पश्चिम ये है तो ये भी तो 45 डिग्री बढ़ गया ना, इसको पश्चिम कहा जा रहा है। दक्षिण पश्चिम को क्या कहा जाएगा, इसको क्या कहा जाएगा सो बताइए, दक्षिण कहा जाएगा, दक्षिण पश्चिम को ये, दक्षिण पश्चिम को ये, इसको 45 डिग्री फिर बढ़ गया तो ये दक्षिण का हो गया अभी आपका, ठीक है। तो कहता है इसी क्रम में दिशा परिवर्तन का क्रम जारी रहे तो उत्तर को क्या कहेंगे, तो उत्तर तो यहाँ आ जाएगा, ये भी उत्तर 45 डिग्री बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। सो सिंपल प्रश्न है, देखिए 45 डिग्री बढ़ जाएगा, ये भी, ये 45 डिग्री बढ़ेगा तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये क्या हो जाएगा आपका उत्तर और पूर्व हो जाएगा, उत्तर और पूर्व हो जाएगा। तो यानी जो उत्तर होगा ये 45 डिग्री आगे बढ़ेगा तो उत्तर पूर्व में चला जाएगा, यानी आंसर आपका डी आ जाएगा, ठीक है सर, समझ में आ गया दोस्तों। चलिए समझ में आ गया हो तो लाइक जरूर कर दीजिए, नहीं तो दोबारा फिर से देखिए निश्चित रूप से समझ में आ ही जाएगा। सारे टाइप को हम देखिए दोस्तों कि कवर किए हैं। राहुल पश्चिम दिशा की ओर जा रहा है, पश्चिम दिशा की ओर जा रहा है, सिंपल बात है, यहाँ है तो पश्चिम मतलब लेफ्ट हो गया, इधर की ओर जा रहा है। वह 45 डिग्री दाएं मुड़ता है। अब इधर की ओर आप जा रहे हो तो 45 डिग्री घूमोगे तो किधर चले जाओगे, ऐसे चला जाएंगे सीधे, पूरा होता तो 90 होता, लेकिन ये कहाँ गया, इधर घूम गया, इधर घूम गया सीधे, ये चला आया नहीं। कहता है उसके बाद 45 डिग्री दाएं दाएं, यानी इसके बाद पुनः 45 डिग्री, यानी दो बार देख लीजिए, फिर से 45 डिग्री घूमेगा यहाँ से, तो यहाँ से तो सीधा हो जाएगा, ये नहीं सीधा हो जाएगा, ये सीधा हो गया।
अब कहता है उसके बाद 45 डिग्री बाएं मुड़ता, अब यहाँ से 45 डिग्री बाएं मुड़ेगा तो यहाँ से बायां तो इसका इधर हो गया, तो इधर की ओर जा रहा है तो 45 डिग्री मुड़ेगा तो सीधे ऐसे हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा, ऐसे होगा कि नहीं होगा। अब देखिए यहाँ से अगर आप बात करेंगे, यहाँ से ऐसे मूल बिंदु इसको बना करके, तो ये किस दिशा में जा रहा है, तो ये आपका उत्तर हो गया, ये आपका ये क्या हो जाएगा आपका पश्चिम हो जाएगा, तो ये उत्तर पश्चिम के बीच की ओर जा रहा है ऐसे, तो उत्तर पश्चिम हो जाएगा इसका सही आंसर। देखिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए
देखिए क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि मैं अपने घर से उत्तर की ओर पंद्रह किमी गया। अब ये आपका घर है, देखिए आपका घर है ये, यहाँ से उत्तर की ओर पंद्रह किलोमीटर जाएगा तो पंद्रह किलोमीटर ऊपर चले जाएंगे, ठीक है। अब कहता है और गया पश्चिम की ओर मुड़ा दस किलोमीटर चला, पश्चिम मुड़ना है तो इधर पश्चिम होता है, ये दस किलोमीटर गया। फिर जाकर के दक्षिण की ओर मुड़ा और पाँच चला, तो दक्षिण की ओर आएगा तो यहाँ देखिए ये पाँच की जगह ना पंद्रह कर लीजिए दोस्तों, पंद्रह कर लीजिए, क्योंकि ये, ये हमने पहले बना करके देखा है तो ये पंद्रह पर आपका आंसर आएगा, ठीक है, क्योंकि नहीं तो ऑप्शन के हिसाब से ऑप्शन ही नहीं दिया हुआ है अगर पाँच पर बनाइएगा तो, ठीक है, देख लीजिए। चलिए ये टाइपिंग मिस्टेक हो जाता है कभी कभी, तो ये पंद्रह किलोमीटर ये जाएगा, देख लीजिए, तो ये पंद्रह आएगा तो ये पंद्रह तो नीचे तक आ जाएगा, पूरे इसके सिमिलर आ जाएगा, जहाँ पर ये घर है इसके सिमिलर आ जाएगा, ये पंद्रह हो गया। अब चार किलोमीटर कहता पूर्व की ओर गया, यहाँ से चार किलोमीटर पूर्व गया तो यही ना होगा, यहाँ है, लेकिन ये, ये तो टोटल दस है, यहाँ तक पहुँचने में दस चाहिए थे। अब कहता है अपने, मैं अपने घर से किस दिशा में हूँ दोस्तों, ये घर है, घर से इस दिशा में है, घर से यहाँ पर क्या इसके सामने सामने आ गया, घर से तो पश्चिम दिशा में हो जाएगा, इसका आंसर बी आ जाएगा। दोस्तों अगर पाँच किलोमीटर की जगह देखिए यहाँ पाँच अगर की जगह तो क्या होगा, पाँच की जगह तो यहाँ से यहीं तक रह जाएगा, क्योंकि पंद्रह ये पूरा पंद्रह है तो ये पाँच तो कम ही नहीं आएगा, पाँच हो जाएगा, तो ये चार यहाँ अगर आएगा इधर की ओर तो यहाँ रह जाएगा, यहाँ से इस दिशा में हो जाएगा, और ये आपका आंसर जो है अकॉर्डिंग टू ऑप्शन ये नहीं मिलेगा, तो ये क्या हो जाएगा उत्तर, और ये हो जाएगा पश्चिम, उत्तर पश्चिम के बीच में आ जाएगा, ठीक है। ये इसलिए आपको पंद्रह करके बनाना होगा, नहीं तो आप देख सकते हैं समझने के लिए वो भी ठीक है। अब देखिए मीनाक्षी पूर्व की ओर जा रही है, जाती है, अब देखिए मीनाक्षी है और पूर्व की ओर जाती है, तो पूर्व की ओर जाएगी तो इधर की ओर आएगी, देख लीजिए। कहता अब वह किस पथ का पालन करेगी, वह दक्षिण दिशा में जाएगी। अब दोस्तों एक चीज़ सिंपल सी बात है, दक्षिण मतलब होता है नीचे की ओर आना है उसको, तो अब वो क्या करेगी सो देखिए, अगर पहले ऑप्शन देखते हैं बाएं बाएं दाएं, अगर एक बार बाएं मुड़ेगी तो ऊपर चल जाएगी, फिर बाएं मुड़ेगी तो इधर चल जाएगी, दाएं मुड़ेगी तो ऊपर चल जाएगी, तो ये तो नहीं फॉलो किया। चलिए अब देखिए बदलते हैं इसको, बदलते हैं फिर क्या होगा, आप देखिए ये तो नहीं पहला फॉलो किया, दाएं दाएं दाएं, अगर यहाँ इधर की ओर आ रही है दायां मुड़ेगी तो इधर नीचे आ जाएगी, फिर दायां मुड़ेगी तो यहाँ नीचे की ओर आ रही है तो दायां इसका इधर हो जाएगा, फिर दायां मुड़ेगी तो फिर ऊपर की ओर चल जाएगी, दक्षिण दिशा की ओर आ ही नहीं रहा है। चलिए अब दूसरा देखिए नेक्स्ट कलर ले रहे हैं आपको, देखिए अगला क्या कहता है, कहता है दाएं बाएं बाएं, अगर दोस्तों यहाँ आ गई, यहाँ से दाएं मुड़ेगी तो नीचे की ओर आएगी, अगर बाएं मुड़ेगी यहाँ से तो किधर आ जाएगी, बायां इसका इधर हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि नीचे की ओर आ रही तो बायां इधर हो जाएगा। फिर कहता है बायां मुड़ने के लिए फिर बायां मुड़ेगा तो ऊपर चला जाएगा, ये भी नहीं हुआ। तो अब देखिए लास्ट ही बच जाता है और वही आपका शायद आंसर भी होगा। कहता बाएं बाएं बाएं, अब यहाँ अब कोई भी चीज़ें हैं यहाँ इधर की ओर आ रही है, बायां मुड़ना है तो ऊपर की ओर चल जाएंगे, फिर बायां मुड़ना है तो इधर की ओर आएंगे, फिर बायां मुड़ना है तो नीचे की ओर आएंगे, तीन बार बायां मुड़ना है, नीचे की ओर जब भी आ गया तो दक्षिण हमारा आंसर आ गया। इसको विदाउट चारों ऑप्शन चेक किए हुए आप बना नहीं पाएंगे। तो ये देखिए प्रश्न का लेबल है। देखिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या है, छः क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर छः है कि एक लड़की अपने घर से चलती है, वह वह पहले उत्तर पश्चिम में तीस मीटर चलती है। अब ये लीजिए उसका घर हो गया, उत्तर पश्चिम मतलब अगर ऐसे बनाएंगे आप तो उत्तर पश्चिम क्या हो जाता है जरा देख लीजिए, ये उत्तर और पश्चिम ये हो गया आपका तीस मीटर चल देती है, तीस मीटर चली, चलिए कहता है फिर दक्षिण पश्चिम में तीस मीटर चलती है। अब यहाँ से दक्षिण पश्चिम बनाने का मतलब हुआ ये मूल बिंदु हो गया, और दक्षिण पश्चिम का मतलब हो गया ऐसे आना हो गया, क्योंकि नीचे अगर ऐसे कीजिएगा यहाँ पर देख लीजिए तो ये दक्षिण हो जाएगा, ये आपका पश्चिम हो जाएगा, तो दक्षिण पश्चिम की ओर फिर चलती है तीस मीटर चलती है, फिर तीस मीटर चलती है, फिर अब क्या करती है दक्षिण पूर्व में तीस मीटर चलती है। अब यहाँ मूल बिंदु आपका हो जाएगा, ठीक है, तो दक्षिण पूर्व मतलब ऐसे आ जाएगी, देखिए तीस मीटर चल गई। कहता अंत में वह अपने घर घर की ओर मुड़ती है और किस दिशा में चल रही है। अब यहाँ से घर की ओर मुड़ेगी दोस्तों, सीधी सीधी बात आप पकड़ लीजिए, यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका आंसर। अब यहाँ पर सीधी ये तीस है, ये भी तीस है, ये भी तीस है, मतलब इसके बराबर में ये आ चुकी है, बराबर में आ चुकी है। अब इस दिशा की ओर जा रही है, तो इस दिशा का मतलब यहाँ से ऐसे मूल बिंदु बनाइएगा, देख लीजिए ये इस तरह से बन जाएगा। तो ये जो दिशा आपका हो जाएगा वो कौन सा दिशा हो जाएगा, ये पूर्व होता है, ये क्या होता है उत्तर होता है, उत्तर पूर्व यानी ए आपका आंसर आ जाएगा। क्या हो जाएगा, उत्तर पूर्व आंसर होगा। समझ में आया कि नहीं दोस्तों? देखिए एकदम गजब का तरीका है ये सब। देखिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है सात नंबर, देखिए राम अपने घर से बारह किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है। थोड़ा सा शेयर करना नहीं भूलिएगा दोस्तों, काफ़ी मेहनत करके वीडियो हम बनाते हैं, थोड़ा सा आप लोग शेयर कर दीजिएगा, तो शेयर करने से आपका तो कुछ नहीं जाएगा, लेकिन दोस्तों थोड़ा सा सपोर्ट हमें जरूर मिल जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा सपोर्ट आप लोगों का चाहिए, सपोर्ट कीजिए जरूर। देखिए आपको रीजनिंग मैथमेटिक्स दोनों चीज़ का वीडियो आपको बिल्कुल मिलेगा, साथ ही साथ जीके जीएस का ही प्रश्न का वीडियो मिलता रहेगा। लेकिन सबसे पहले आपको देखिए कि रीजनिंग और मैथ का अभी हम आपको कंटिन्यूअस चलाएंगे। तो देखिए चैप्टर वाइज पहले रीजनिंग खत्म करते हैं, बढ़िए आगे देखते हैं क्या कहता है ये क्वेश्चन। <clears throat> राम अपने घर से निकलकर बारह किलो बारह मीटर बारह किलोमीटर उत्तर जाता है। यहाँ से देखिए बारह किलोमीटर उत्तर गया, चलता है और वह अपनी दाईं ओर मुड़ता है, दायां मुड़ता है तो इधर की ओर मुड़ जाएगा, बारह किलोमीटर फिर चलता है, पुनः दाईं ओर मुड़ता है तो फिर नीचे की ओर चला गया, फिर बारह किलोमीटर चलता है, फिर बाईं ओर मुड़ता है, इधर आएगा दोस्तों तो बायां तो इधर हो जाएगा इसका, बाईं ओर मुड़ करके पाँच किलोमीटर चलता है, ठीक है। तो कहता हुआ अपने घर से कितना किलोमीटर दूर पर है और किस दिशा में है। दोस्तों ये देखिए ये पाँच किलोमीटर बढ़ा तो यहाँ आ गया होगा, अब बारह किलोमीटर ये भी बारह ये भी बारह, तो दोनों तो ये पैरेलल हो गया, बराबर हो गया, ये तो बराबर में आ गया, तो बारह ये और पाँच ये, तो बारह पाँच सत्रह किलोमीटर हो गया। और यहाँ घर है तो इस दिशा की ओर जा रहा है, तो किस दिशा की ओर जा रहा है देख लीजिए, तो इस दिशा की ओर जा रहा है ऐसे, तो बारह और पाँच कितना हो जाएगा सत्रह हो जाएगा, कितना हो जाएगा सत्रह किलोमीटर और पूरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है, अरुण पूरब की की दिशा में चलना प्रारंभ करता है, पचहत्तर मीटर जो है चलने के बाद वो बाईं ओर मुड़कर पच्चीस मीटर चलता है। देखिए पूरब की ओर यहाँ से मान लीजिए चलना प्रारंभ किया, पूरब ये हो गया, पचहत्तर मीटर चला, फिर बाईं ओर मुड़ गया तो बायां तो इधर होगा, पच्चीस मीटर चलता है, पुनः वह बाईं मुड़ जाता है, फिर वो बाईं मुड़ गया इधर से इधर, तो बाईं इधर हो जाएगा, बायां दायां का कॉन्सेप्ट दोस्तों बढ़िया से क्लियर कर लीजिएगा, आसानी से हल हो जाएगा। और ये चालीस मीटर चलता है, अंत में वह फिर जो है सो बाएं मुड़ करके नीचे चला आएगा, बायां मुड़ेगा तो अब यहाँ नीचे आ जाएगा, फिर पच्चीस चलता है। अब सीधी सीधी बात है, ये पच्चीस हो गया, ये पच्चीस हो गया, दोनों तो मिल जाएगा, एक इस लाइन पे आ जाएगा, ठीक है, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। अच्छा अब देखिए क्या हो जाएगा कि ये चालीस है, ये टोटल पचहत्तर है, तो ये कितना हो जाएगा, चालीस तीस और ये पाँच पैंतीस बच जाएगा, आएगा कि नहीं। वो प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो पैंतीस मीटर दूरी पर है। सीधी सीधी बात है, प्रारंभिक बिंदु ये है, ये पैंतीस बच गया, ये चालीस, ये भी चालीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा, पैंतीस मीटर दूरी पर। ये आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। एक लड़का देखिए, पहले हमने दिशा वाला सब बता दिया, अभी हमने आपको क्या किया है, जो संख्या वाला मान वाला होता है सॉल्व करने वाला, वो चीज़ें आपको बता रहे हैं। एक लड़का दक्षिण की ओर तीस मीटर चलता है, कितने, तीस मीटर चलता है दक्षिण की ओर, देखिए तीस मीटर चलता है, ठीक है। अब दक्षिण की ओर चलेगा, यहाँ दोस्तों यहाँ से तीस मीटर चला लीजिए नीचे, ये आपका मूल बिंदु रहा, तीस मीटर चला लीजिए। फिर वह, वो, फिर वह अपने दाएं ओर मुड़ता है। अब देखिए नीचे की ओर आएगा, दायां इसका किधर हो जाएगा, इधर की ओर आ रहा दायां तो किधर हो जाएगा बताइए, इधर की ओर आ रहा तो दायां इधर हो जाएगा, होगा कि नहीं, दायां हो जाएगा, तीस मीटर चलता है, वह अपने बाएं ओर मुड़कर बीस मीटर चलता है। अब यहाँ से बायां चलेगा तो बीस मीटर नीचे आ जाएगा। फिर कहता है दोबारा वो अपने बाएं मुड़ता है, अब यहाँ इधर की ओर आ रहा है तो इसका फिर बायां किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, और फिर तीस किलोमीटर तीस मीटर चलता है। अब वो प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, प्रारंभिक बिंदु यहाँ है, ये तीस हो गया। अब ये जो दूरी आपका बीस है, तो यही दूरी तो ये भी बीस हो जाएगा, तो तीस बीस पचास मीटर की दूरी पर होगा। पचास मीटर कोई भी ऑप्शन ही नहीं है, इसलिए आपको नन ऑफ these हो जाएगा आंसर। क्या हो जाएगा, नन ऑफ these. और देखिए लास्ट क्वेश्चन है आज का, रमा का मुख पूरब की ओर था, रमा इधर की ओर पूरब की ओर था, और बीस मीटर चलती है, बाईं मुड़ जाती है, पूरब की ओर है तो बीस मीटर तो चली, बाईं मुड़ने के बाद पंद्रह मीटर चलती है, इधर और आ रही है तो पंद्रह मीटर बायां और बायां ऊपर हो जाएगा, पंद्रह मीटर चलती है। <clears throat> फिर वह दाईं ओर मुड़ने के बाद वो पच्चीस मीटर चलती है। अब यहाँ से दायां मुड़ गई, पच्चीस किलोमीटर चली, पच्चीस मीटर चली, और अंत में वह दाईं ओर मुड़ती है और पंद्रह मीटर चलती है। फिर देखिए यहाँ से दाईं मुड़ गई, पंद्रह मीटर आ गई, यहाँ से पंद्रह मीटर चलती है, वो प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर। देखिए बहुत ही अच्छा अच्छा क्वेश्चन था, बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन था दोस्तों। इसका पार्ट टू भी हम आपके लिए लेके आएंगे, वो भी आप देखना नहीं भूलिएगा। ये पच्चीस है, ये भी पच-, ये कितना हो जाएगा, देखिए ये पंद्रह हो गया, तो ये तो पच्चीस हो जाएगा, तो बीस और पच्चीस कितना हो जाएगा, पैंतालीस मीटर। डी आपका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, डी, पैंतालीस मीटर, ठीक है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपका इसकी, इसका जो है सो पार्ट टू भी आपको मिलेगा बहुत ही जल्द। चलिए वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।